हेलो स्टूडेंट कैसे ही आप लोग, I hope कि आप लोग अच्छे होंगे अगर आप लोग इस वीडियो को लाज तक देखोगे तो आज आप लोगों का 21 यानि की 21 नमबर पक्का होने वाला है लेकिन वीडियो को आप लोगों को लाज तक देखना है सब कुछ आज आप मैं आप लोगों को समझाओंगा जितने वी दिर गुतरिये प्रस्माते हैं उन्हों सब को बताने वाला हूँ सब को मैं अलग-अलग जैसे कमिस्ट्री का अलग, बैलोजी का अलग और फिजिक्स का अलग वो मैं आज आप लोगों को अलग-अलग अच्छे से समझाने वाला हूँ वीडियो को करना के है, एक लाइक करना है, और अपने फ्रेंज के साथ शेयर करना है इसका अगर फोटो चाहिए, जो फोटो है, जिस प्रकार से ये फोटो है आपको तीनो साइड का, फिजिक्स, कमस्ट्री, बैलोजी का फोटो आप लोग उसका स्कीन स्वाट लेके अपने मोबाईल में सेब कर सकते हो तो आप लोगों को जाना होगा, हमारे इस्टागराम आईडी पर हमारा इस्टागराम आईडी है, देख सकते हो इस्टागराम आईडी है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्सम में मिल जाएगा और यह फिर जाओगे इस्टागराम पर साच का सकते हो सरवन और ट्वंटी थाउजन आपको हमारा सबसे उपर एकाउंट मिल जाएगा जाके जल्दी से फालो कर लो, वहाँ आप लोगों को टाइम टेबल जो टाइम टेबल आया है उसका फोटो मैंने एडिट करके अच्छे से बनाया है, उसका फोटो मिल जाएगा और सिकेंड ये आप लोगों का जो इसका फोटो, जो फूरा देखुतरीय प्रस्न का फोटो वह मिल जाएगा दोगों बहुत सारे बच्चे कह रहा थे कि क्लाश टन जो टाइम टेबल उसका अलग से हमें बताओ तो वो भी मैं आपको इस्टाग्राम पे फोटो अपलोड कर दूँगा, तो जल्दी से जाओ और इस्टाग्राम पे फालो करो और लाइक करो चलो फिर सुरुवात करते हैं, दोगों शूरें, आप लोगों को पता होगा कि जो आप लोगों का साइन्स है, साइन्स साइन्स आप लोगों को क्या क्या है, यह आपका विज्ञान जो है ना, विज्ञान, साइन्स ठीक है, साइन्स आपका फिस्जक्स होता है, यानि कि वहुतिक विज्ञान, वहुतिक विज्ञान, या फिर फिस्जक्स, फिजिक्स स्वाइच पी वाइच सी जैस्ट रिया आपका केमीश्ट्री होता है थर्छ आपक largest यह होता है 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 तो फृस्टी स्ट्री वाइर जी यह फिजिक्स होएंना सबका मैं अलग अलग बताऊंगा तो जल्दी से आप लोग इस साइंस के देखो वच्चों यह जो आपका साइंस है ना साइंस साइंस में आपका साथ मार्क का इसमें लॉंग आएगा साथ ही मार्क का इसमें आएगा और साथ ही मार्क का इसमें आएगा तो इस साथ मार्क ये और ये साथ मार्क और ये साथ मार्क पक्ता करने के लिए प्लीज वीडियो को लास्ट तक देखना मैं आपको समझाना चाहता ह हर एक चीज अगर मैं इस पर वीडियो बनाया हूं तो यह मेरा लास्ट वीडियो है लॉंग कुशन पर फिर आपको वीडियो नहीं मिलेगा ठीक है इसलिए मैं आपको सब कुश इसमें समझा दूंगा तो यह आप लोग देखिए यह सब ठीक है अब हम लोग एक एक सब्सक्राइब यह पहले हम लोग देखेंगे जो दिरखुतरी है और क्लास्टें साइंस का ठीक है क्लास्टें साइंस का तो एक कुश्चन को चलो देखते हैं पहला कुश्चन आप लोग देख सकते हो ठीक है पहला कुश्चन आपके सामने आ चुका है पहले कुश्चन मे विक्रिया होता है या कितने प्रकार का होता है और फिर या कितने प्रकार का होता है लेकिन पहले आपको बताना है रासानी का विक्रिया होता क्या है उसे समझाना है ब्राकार के रहां इसे किया लोगों का फिर इसका और मिलने लोगा लुटो किर होया चाहिए मैं पढ़ा दिया हो फिर हो्पिर विध्या धूल विस्थापन सब कुछ यह ये सब लिखना है ये आपके प्रकार को देराकारब हो नहीं होए जो पूरे चैप्टर का वीडियो है उसे देखो रासानिक अफक्रियां समेकर फुल चैप्टर इन वन वीडियो उसका प्ले लिस्ट में नीचे लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में पूरे चैप्टर को पढ़ाया गया एक एक चैप्टर एक एक वीडियो में देखना य अनुभारल्द भी लिखना है अनुशूत्र भी लिखो बनाने की विधी उपियोग सब कुछ लिखना है कि आपका साथ मार्क काय तो साथ में साथ मिले कोई काट ना पाए तो आप लोग इसको देखने के लिए अम्ल छारे उमलवण का पूरा चैप्टर देखना पड़ेगा तो आपको लिंक इस विडिए के डिसकेट्शन में पूरे प्ले लिष्ट में काम मिल जाएगा ठीक है हर एक विडिए देखो हर एक चैप्टर को समझो कि वाल 30 40 50 60 या फिर एक घंटे का विडिए इससे जड़ा नहीं बनाया गया है फिर आपका तीसरा है इसी चैप्टर स वेकिंग सोडा से आप क्या समझते हैं या विनाने की विधी रासाइनिक नाम शूत्र उपयोग बताईए जो वेकिंग सोडा होता है खाने वाला सोडा वेकिंग सोडा की वनाने की विधी रासाइनिक नाम शूत्र उपयोग बताईए आपको यह सब बताना है वेकिंग सूड़ा वंता कैसे है इसकी विधी बताना है इसका नाम बताना है इसका उपयोग बताना है इसका रासाइनिंग नाम बताना है यह सब आपको बताना पड़ेगा तब आपको यहां जानते हो ना तब आपको यहां साथ मार्क दिया जाएग साथ मार्क प्राप्त करने के लिए आपको इसका सब कुछ बताना पड़ेगा बनाने की विधी रासानिक नाम अनसूत्र एंड यहां उपयोग फिर रासानिक प्रापर्टी फिर आपको फिजिकल प्रापर्टी यह सब बताना पड़ेगा तो आपको सब कुछ बताना पड़े मैं कुछ पढ़ आपको टिपड़ी करना है जैसे भरजन भरजन होता है निश्थापन होता है प्रागलन होता है यहां सक्रता स्रणी ठीक है सक्रता स्रणी भी आपको यादकना है सक्रता स्रणी ठीक है पर टिपड़ी कीजिए आपको मैं चाल चीज दिया हूं इससे बाहर सक्रता सरणी पर्ट पड़ी कीजिए इन चार चीज़ों को आपको कम्प्लिटली तैयार कर लेना है शेप्टर से अगर अच्छे मार्क लाने हैं तो तो जल्दी से आप लोग इसको कम्प्लेट कर लो ठीक है शुन तो यह था हमार कुश्चिन नमबर फॉर्ट कुश्चिन न इससे तैयार जरूर कर लेना आई एंपी कुश्चिन है तो जाइए इससे देखिए तैयार कीजिए कहीं सद्रूंडी है हमारा चैप्टर देखिए फॉल चैप्टर कायबत अथा उनकी योगी का आपको मिल जाएगा हर एक चीज आपको खिड़ों भी पढ़ाया गया है आ मिलने वाला नहीं है अब आपका 24 अपरेल से पेपर है तो आप लोगों को स्ट्री करना पड़ेगा और अच्छे से तैयारी करना पड़ेगा तभी यह सब कुश्चन आपसे स्वालब होने वाले हैं वरना कुश्चन वैसे हलुआ नहीं होते हैं सब को याद करना आपके जाना एक भी कम नहीं करना है तो आप लोग बहुत अच्छे नहीं ला पाओगी मारक तो आप लोग जाओ तत्यों के आवर्त वर्गी करन का पूरा चैप्टर एक वीडियो में बनाए गया जाके देख लो लिंकि इस वीडियो के डिस्क्रिप्चन में जाएगा पूरे चैप्टर का अगला देखो बा harmful मैं आते हैं आयोग अब आपका सुर्व आत होता है जो Tou पाइलोजी देख लो कि तो बालोजी में आपको पहला कुस्यन बताता हूं बायो लोजी का पहला कुस्यन देखो मैं क्या है जो पोशन है या कितने प्रकार का होता है उधारन दीजिए पोस्थान जो आपका नूट्रेशन होता है पोस्थान यह क्या होता है पहले आपको बताना क्या होता है फर यह कितने प्रकार का होता है ठीक है सब कुछ बताना पड़ेगा इसका में एक अलक्सता विल्लों बनाया है पोस्थान का जो कि अगर कोई भी टॉपिक आपको सार्च करना है तो एक चीज लिखना पड़ीगा जैसे आपको सार्च करना है क्या हाँ पोस्टर की किरिया आपको पीछे एक बात लगाना पड़ेगा बाई स्तर्वन लेक्षर्ड आपको यह लगाना पड़ेगा सबसे ओपर लेकिन पारो फिन लेक्षर्ड से आप क्या समझते हो उत्रशरी अंग का नाम लिखिए और वरिक का क्या कार है वरिक वरिक का क्या कार्ण है जो वरिक होता है उत्सरजन तंतर के अंदर जो वरिक होता है उसका क्या कार्ण होता है क्यों लगा होता है अगर है तो क्यों है यह आपको बताना है अच्छे से डिटियल में तभी आपको साफ मार्फ मिलेंगे वरना जानती हूं क्या होगा तो आपको दल पुंज वाहि दल पुंज नर्जननंग मादा जननंग इस सब को आपको अच्छे से डेटेल में इनको आप लोगों को बताना है इनके हर एक भाग को अच्छे से दर्शाना है एक पुस्पुस उंदर सा बनाना है जिसको माने आलेडी बनवा दिया है अगर नहीं देखें आप लोग एक बात सर्च कर सकते हो पाचन तंदर कैसे बनाए बाई सरवन लेक्षर या फिर जाओ प्लेलिस्ट में एक लगा हुआ है साइंस आर्ट ड्राइंग उसमें आपको मिल जाएगा हमारा हर एक वीडियो जो साइंस से रिलेटेड ड्राइंग है ठीक है तंदर का यह सब बनवाया गया है तो आपको देखना आए कि मुझे बस आगे देखते हैं चलो अब आगे देखो अगला है चौथा नमर कुश्यन इस चेप्टर का मेंडल का जो कि आप दोग देख सकते हैं चौथा मेंडल के अनुआनसिक्ता के नियम का विविज्द न कीजी जो मे जाना है स्टूडेंट और अगर आप लोग को नहीं पता है तो आप लोग जाओ और आप क्या देखोगी अनुवान सिक्टाइम जो भीकास फुल चेप्टर इन वन वीडियो बाइस रमन लेक्षर आपको उन सब में इन तीन नहीं हजारों को समझाया गया जो शेप्टर मे है लड़का नरव हूगा या मादा हुगा लेंग निर्धान की दौरा ही पत्था चलता है कि जो आने वाला संतान है वो लड़का हो गया लड़की तो आप लोगो लिंग निधान समझने के लिए उस चैप्तर को देखना होगा या फिर साज कर सकते हो लिंग निधान 22 तरह लेक्श आपको मिल जाएगा वीडियो विडियो वी अलकि से मिल जाएगा और आपको पूरा चैप्तर देखोगी तो हरे जिलियर हो बढ़ा पड़ी हो इसलिए उस चेप्टर में बताया गिया है उस चेप्टर में इस वीडियो के डिस्क्रिशन में सब कुछ देखकर अच्छे से समझ सकते हो पूरा चेप्टर एक से लेकर 15 चेप्टर तक पढ़ाया गया है आप लिंक प्ले लिस्ट का मिलेगा और हो सकता है थो मैं आप लोगने से चेप्टर का भी लिंक दे दूँ ठीक है तो आप लोग केवल इस टाड़ी कीजिए और हमें इंस्टागराम पर जरूर फालो कर लिजें इस्टागरां का । таким त kind कि ज़रूर फालो कीजिए कूम्ह बचो फिजिक्स यहां चलोगा तेको फिजिक्स क्या है फिजिक्स आपको बताता हूं हर एक चीज को मैं अलग से बताता हूं कि कमेश्ट्री में आपको इतना तयार करना है फिजिक्स में इतना तयार करना है बायोजी में इतना तयार करना है हर एक चीज को अलग आपको समय है अगर आप लोग तैयारी करना चाहों तो और अगर आप लोग तैयारी करोगे तभी आप लोग कुछ कर पाँगे वर्ना वह इसे तो सभी लोग पढ़ते हैं सभी ले आते हैं तो आप पढ़े गया सभी के बढ़ाबर तो कोई नया करके दिखाओ तो आप लोग यहां देखो प्रस नमबर फस्ट फिजिक्स का इनके प्रमुख भाग क्या है दिखो बच्चो आप लोगो को मानो नेतर तथरांग बिरंगा संसार का चत्तक देखना पड़ेगा पहली बात और अगर आप चेप्तर नहीं देखना चाते हो तो साच कर सकते हो मानो नेतर 22 नेक्टर नेकर finitely क्यामरी की भाथ भी होआ attaching करता है ठीक है does अब आपको बहुत सब्सक्राल में जिते मैं निकर दरिष्टी दोस्त जरा दरिष्टी दोस्त और दूर दृष्षी दोस मानो नेत्र एंड बहुत कुछ बताया गया है मानो नेत्र के भाग कार्मिया आईड़ेस पुटली नेत्र तारा लेंस एंड काशाफ दरो जलिए दरो इन सब को डिटियल में बताया गया है तो देखने के लिए आप लोगों को हमारे चेक्टरा को रहे टिएए तो आप लोगों को दूसरा कुस्षित में बताता हूं प्रकास के वन्विचेपन से आपके समझते हो वड्विचेपन का आर्थ है क्या फाल ना भूण वड्विचेपन पढ़े होँगे बहुत अच्छा टॉपिक है अगर आप लोग पढ़े होंगे दो घंटे बैट कर पूरा ओम का नियम सत्यापन सीख लोगे लेकिन अगर आपको लोगा मन लगेगा तब वरना बहुसता लोग इससे बैठा रहते हैं बस कुछ करने पाते तो आपको ओम का नियम तथा इसका सत्यापन भी करना है सत्यापन आएगा तो साथ नंबर में ठीक है अगला क्वीशन आपके सामने है फारादे के विद्दुद्सुंबखिये प्रिणन संभन्धी नियम लिखी है इज विद्दुद्स पड़ाया गया गया है अगर आप लोग नहीं जानते हो तो पूरा चैप्टर का लिंक इस वीडियो की दिस्क्रिप्शन में है पहले आप लोग जाओ तैयार कर लो फिर आप लोग आओ ठीक है अगला है पांचवा नमबर कुशन विद्धत मोटर के सिध्धान्त रसना किरिया विधी का वर्ण करो जो विद्धत मोटर होता है उसकी सिध्धान कुलिया विधी और विद्ध गर्ण करना है विद्धत मोटर को अलग से भी पढ़ाया गया तो आप लिए है कहीं सो भी देखना देख सकते हो पहले मैं आपको बता देता हूं कि आप लोग को करना क्या है देखो मैं आपको पूरा चैप्टर एक से लेकर 15 चैप्टर का लिंक इस वीडियो के दिस्क्रिप्शन में दे दूँगा पहले आपको एक एक चैप्टर पढ़ना है एक दो तीन ऐसे करके हर एक दिन एक एक सब्सक्राइब जरूर कर लेना तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना तो इस्टूडेंट फिलहाल तक तक के लिए धन्दवाद